Hello everyone, welcome to the 1.5 GB online learning platform. This is HTML course. यहाँ हम इस वीडियो को प्रॉपर हिंदी में समझने वाले हैं। HTML course का एक छोटा सा सैंपल मैं आपको यहाँ पे करके दिखाऊँगा। यहाँ पे मैं आपको ड्रॉप डाउन मेन्यू के बारे में एक छोटा सा एग्जांपल या फिर छोटा सा प्रैक्टिकल दिखाना हूँ, जिसकी मदद से आप ये समझ सकते हो कि आने वाला जो कोर्स होगा HTML का, वो कोर्स कितना अच्छा होगा। मैं फटाफट से आपको यहाँ पे एक छोटा सा कोड HTML का लिख के दिखा देता हूँ, जो कि एक छोटा सा पार्ट है HTML course का। मैं अपने विजुअल स्टूडियो कोड में आ चुका हूँ। मैं एक नई फ़ाइल क्रिएट कर लेता हूँ इंडेक्स डॉट एच और यहाँ पे मैं सिंपल सा जो बेसिक कोड है वो मैं यहाँ पे कॉल करा लेता हूँ। तो ये मेरा बेसिक स्ट्रक्चर कोड का आ चुका है। मैं एक ड्रॉप डाउन मेन्यू बनाने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पे अपने बॉडी टैग के अंदर हूँ। बॉडी टैग के अंदर मैं यहाँ पे ड्रॉप डाउन मेन्यू बनाने के लिए दो टैग्स का इस्तेमाल करूँगा, सिलेक्ट और ऑप्शन। लेकिन यहाँ पे हम लेबल भी देंगे। लेबल का मतलब जो टेक्स्ट हम देना चाहते हैं कि हमें क्या चीज़ें सिलेक्ट करनी है या फिर हम क्या, किस चीज़ की ड्रॉप डाउन मेन्यू बना रहे हैं, तो उसके लिए हमें एक लेबल टैग का इस्तेमाल करना पड़ेगा। हम लेबल लेंगे, लेबल के अंदर लिख देंगे सिलेक्ट कार्स। मैं यहाँ पे एक कार्स की ड्रॉप डाउन मेन्यू बनाने वाला हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पे सबसे पहले सिलेक्ट एक ऑप्शन करूँगा, तो सबसे पहले सिलेक्ट करूँगा और सिलेक्ट के अंदर मैं यहाँ पे ऑप्शंस को डालूँगा। मैं सबसे पहले ऑप्शन डालता हूँ, तो मैं सिंपल ऑप्शन लिखूँगा और ऑप्शन को क्लोज कर दूँगा और ऑप्शन के अंदर एक एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करूँगा वैल्यू। वैल्यू में मैं सबसे पहला ऑडी देता हूँ, एक ऑडी नाम की कार ऑडी, और सिंपल से इसका टेक्स्ट में भी मैं ऑडी दे देता हूँ ताकि वो टेक्स्ट में भी ऑडी शो करे। और इस लाइन को मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ और जितने भी मेरे को ऑप्शन चाहिए, जैसे मुझे पांच ऑप्शन चाहिए तो पांच ऑप्शन मैंने यहाँ पे कर दिए हैं और मैं अलग अलग ऑप्शंस में जाके इनके वैल्यूज़ को चेंज कर लूँगा। तो मैंने इनके वैल्यूज़ भी चेंज कर ली है। तो मैंने कुछ नहीं किया, लेबल दिया है, लेबल के अंदर सिलेक्ट टैग लिया है, सिलेक्ट के अंदर मैंने बहुत सारे ऑप्शंस ले लिए हैं। आप चाहो तो इसको फॉर्म टैग के अंदर ले सकते हो क्योंकि ये एक फॉर्म का ही पार्ट होता है। तो मैं इसका फॉर्म का स्टार्ट यहाँ कर दूंगा और क्लोजिंग इसकी यहाँ पे कर दूंगा। और अब सिंपल से इस फाइल को हम अपने ब्राउज़र में ओपन करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो सिलेक्ट कार्स हमें देखने को मिल रहा है, ऑडी हमारे पास बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू आ रही है। क्लिक करूंगा, मेरे को वही सारे ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं जो मैंने यहाँ पे अपने कोड में दिए थे। तो इस तरीके से आप एक छोटा सा ड्रॉप डाउन मेन्यू या फिर सिलेक्शन मेन्यू आप अपने कोड में डाल सकते हो। तो ये था एक छोटा सा सैंपल वीडियो। ऐसे ही हम बहुत सारी चीज़ आने वाले HTML course में सीखने वाले हैं। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम आप इस कोर्स को एनरोल जरूर से करें। 1.5 GB online learning platform में ये कोर्स एक्सक्लूसिवली लॉन्च होने वाला है और बहुत अच्छे से यहाँ पे HTML मैं आपका यहाँ पे कवर करने वाला हूँ। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम एनरोल जरूर से करिएगा।